हेलो बच्चों, नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए बच्चों, अभी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास इलेवेंथ मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर वन, यानी कि कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ठीक है? तो इस वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर का बेसिक कंसेप्ट समझने वाले हैं। फिर इसके आगे आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनमें हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, यानी कि एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है? तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं इसका बेसिक कंसेप्ट। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग कहाँ से, नंबर से, ठीक है? कितने टाइप के नंबर्स होते हैं, तो दो टाइप के नंबर्स होते हैं। कौन कौन से? पहला होता है आपका रियल नंबर और दूसरा क्या होता है स्टूडेंट्स, इमेजिनरी नंबर, ठीक है? देखो ये दोनों नंबर्स में से एक नंबर के बारे में आप लोग जानते हो, देखो ये आपके लिए नया है, लेकिन रियल नंबर्स के बारे में आप लोग जानते हो ना, रियल नंबर्स के अंदर कौन कौन से नंबर्स आते हैं, तो देखो इरेशनल नंबर्स आते हैं और दूसरा रैशनल नंबर्स आते हैं, ठीक है? रैशनल नंबर मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा आप लोग ऐसे रिकॉल करो, याद करो, आपने पहले सारी चीजें सीखी हुई है। रैशनल नंबर मतलब वो नंबर जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है? यहाँ पे मैं लिखूं, देखो वो नंबर जिसको हम लोग पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, और यहाँ पर एक कंडीशन होती है कि ये जो क्यू है ना, ये ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं अगर डिनोमिनेटर में आ गया ज़ीरो तब उसका आंसर क्या होता है, मतलब ये होता है इनफाइनाइट, यानी हम उसको डिफाइन नहीं कर सकते, इसीलिए जो आपका डिनोमिनेटर है ना वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है? तो रैशनल नंबर आपको समझ में आया। अभी ध्यान से समझिएगा बच्चों, ये जो रैशनल नंबर होता है ना, इसके अंदर कौन-कौन से नंबर्स आ सकते हैं। जैसे कि मैंने ना नेचुरल नंबर की बात की। अच्छा, नेचुरल नंबर होता क्या है, तो देखो natural number starts from one, यानी कि नेचुरल नंबर शुरू होता है वन से और पूरा कहाँ तक जाता है, तो ये पूरा इन्फिनिटी तक जाता है, ठीक है? तो ऐसे टाइप के नंबर्स को हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, नेचुरल नंबर्स कहते हैं, ठीक है? तो मुझे एक बात बताइए कि नेचुरल नंबर्स रैशनल नंबर होते हैं क्या? जैसे कि मैंने एक नेचुरल नंबर ले लिया टू, ठीक है? तो बताइए क्या ये टू यहाँ पर रैशनल नंबर होगा? क्या हम इसको p अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं? तो आपका आंसर होगा यस, हम इसको p अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। कैसे? देखो ये जो टू है ना, टू को हम कैसे लिख सकते हैं, टू अपॉन वन करके लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि दोनों का मतलब क्या होगा, सेम होगा, है ना। तो देखो ये ऊपर वाला हो गया p और नीचे वाला क्या हो गया q, ठीक है। और देखो डिनोमिनेटर जीरो के इक्वल है क्या, नहीं है ना, यानी ये भी आपका क्या है स्टूडेंट्स, रैशनल नंबर है। कहने का मतलब क्या है कि जो हमारे नेचुरल नंबर्स होते हैं ना, उन सभी को हम लोग रैशनल नंबर्स बोल सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद देखिएगा यहाँ पर होल नंबर क्या होता है, तो होल नंबर स्टार्ट होता है जीरो से और ये पूरा कहाँ तक जाता है, तो ये भी पूरा इन्फिनिटी तक जाता है, ठीक है। तो होल नंबर्स भी क्या होते हैं स्टूडेंट्स, रैशनल नंबर्स ही होते हैं। और फिर यहाँ पे लास्ट में हम लोग बात कर लेते हैं इंटीजर्स की। तो इंटीजर्स क्या होते हैं बताइए, इसके अंदर निगेटिव नंबर्स भी आते हैं, पॉजिटिव नंबर्स भी आते हैं, एज वेल एज जीरो भी आता है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे मैं आपको समझा ही देती हूँ, मैंने इधर लिखा माइनस थ्री, रुको माइनस टू से शुरुआत करते हैं ना, माइनस टू माइनस वन, फिर इधर बीच में आ सकता है ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो भी आता है इसके अंदर, इंटीजर के अंदर। फिर यहाँ पे प्लस वन और इधर प्लस टू, इसी तरीके से ये पूरा इन्फिनिटी तक जाएगा। मतलब इधर जाएँगे तो पूरा जितने भी नंबर्स होंगे सब के सब, और पीछे जाएँगे तो भी जितने नंबर्स होंगे सारे के सारे किसमें आते हैं, इंटीजर्स के अंदर आते हैं, ठीक है। यानी रैशनल नंबर के अंदर ये तीनों भी नंबर्स आते हैं, natural number, whole numbers, integers, ये सभी क्या होते हैं, ये सभी रैशनल नंबर्स ही होते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये हो गया आपके रैशनल नंबर्स। अभी हम लोग बात कर लेते हैं इरेशनल नंबर्स की। इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स, तो एकदम सिंपल है। देखो वो नंबर जिसका डेसिमल एक्सपांशन कैसा होता है, non terminating and non recurring, ठीक है। ऐसे टाइप के नंबर्स को हम लोग क्या कहते हैं, तो इरेशनल नंबर्स कहते हैं, ठीक है। अभी मैंने एक वर्ड बोला, दो वर्ड बोला, non terminating and non recurring. इसका मतलब क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग मतलब क्या, जो टर्मिनेट ना हो, यानी कि अगर मैं उसको डेसिमल में लिखूँ ना तो वो कहीं पर भी रुकना नहीं चाहिए। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए देखो, मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिखती हूँ, ठीक है। ऐसे ही मैंने कोई भी एक एग्जाम्पल ले लिया, चलो two point one three four five six, ठीक है, एट। देखो ये आगे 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 बढ़ता ही जा रहा है, है ना, ये कहीं पे भी रुकने नहीं वाला है। यहाँ पे मैंने लिखा नाइन, फिर इधर कुछ भी आ सकता है फोर थ्री, इसी तरीके से ये आगे बढ़ते ही जा रहा है। तो देखिएगा ये कहीं पे भी टर्मिनेट नहीं हो रहा, मतलब ये रुक नहीं रहा। और एक और बात मैंने बोली थी, क्या बोला था, नॉन रिकरिंग। नॉन रिकरिंग का मतलब क्या होता है कि सेम नंबर दोबारा से नहीं आ रहा। देखो यहाँ पे सेम नंबर दोबारा से आया है क्या, जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिखा, देखो 0.2843, फिर यहाँ पे लिखा 2843, फिर लिखा 2843। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो ये नॉन टर्मिनेटिंग तो है, लेकिन ये नॉन रिकरिंग नहीं है। कैसे समझ में आया, देखो 2843 यहाँ पर आया, फिर से 2843, फिर से 2843, है ना। तो ये कैसा हो रहा है बताइए, ये तो रीअकर हो रहा है, यानी कि ये बार बार आ रहा है, ठीक है। तो इस नंबर को हम लोग इरेशनल नंबर के अंदर कंसिडर नहीं करेंगे, ये आपका इरेशनल नंबर नहीं हो सकता, ठीक है। तो क्या ये इरेशनल नंबर हो सकता है, तो देखो यहाँ पे कोई भी नंबर रिपीट हो रहा है क्या, जैसे यहाँ पे ये रिपीट हो रहा था वैसे यहाँ पे रिपीट हो रहा है। ध्यान से देखो, वन है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, मतलब हर बार ना यूनिक नंबर्स ही आ रहे हैं, यानी कि यहाँ पे कुछ भी रिपीट नहीं हो रहा, ठीक है। तो ऐसे टाइप के नंबर्स को ही हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, इरेशनल नंबर्स कहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल ले लीजिए रूट टू का। रूट टू आपका क्या होता है स्टूडेंट्स, ये आपका इरेशनल नंबर होता है, क्योंकि अगर आप इसका डेसिमल एक्सपांशन करोगे ना, यानी कि अगर आप इसको ऐसे डेसिमल के फॉर्म में लिखोगे ना, तो वो क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग होगा और नॉन रिकरिंग, यानी कि वो कहीं पे रुकेगा भी नहीं और, अ, कोई भी नंबर यहाँ पे दोबारा से रिपीट भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल है किसका, इरेशनल नंबर का। वैसे ही एक और एग्जाम्पल आप लोग देख सकते हो रूट थ्री, ये भी किसका एग्जाम्पल है, तो इरेशनल नंबर का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो देखो रैशनल और इरेशनल नंबर्स किसके अंदर आते हैं, रियल नंबर्स के अंदर आते हैं, और ये तो आपको पता ही है जो मैंने बताया, ठीक है। बस मैंने आपको रिकॉल करवाया, बाकी आपने ये सारी चीजें पहले से सीखी हुई हैं, है ना। चलो अब यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट किसकी बात करेंगे स्टूडेंट्स, इमेजिनरी नंबर की। रियल तो हमने देख लिया है ना, फटाफट से हमने रिवीजन कर लिया। अभी ये इमेजिनरी नंबर की हम लोग बात करते हैं, ये क्या होता है, तो चलो पहले इसका डेफिनेशन पढ़ते हैं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि a number of the form B I where B belongs to R. R for क्या होता है स्टूडेंट्स? आर फॉर होता है आपका real number, right. R for rational number मत बोलना, आर फॉर क्या होता है? रियल नंबर, ठीक है। तो देखो वो नंबर जो किस फॉर्म में हो, बी आई के फॉर्म में हो, जहां पर बी क्या होना चाहिए, तो बी होना चाहिए रियल नंबर, ठीक है। और जो बी है ना वो जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, समझ रहे हो। और यहाँ पर देखो ये जो आई है ना स्टूडेंट्स, आई का वैल्यू क्या होता है, याद रखना आई का वैल्यू होता है रूट के अंदर माइनस वन, ठीक है। तो ऐसे टाइप के नंबर को हम लोग क्या कहते हैं, इमेजिनरी नंबर कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल से समझिए, देखिए यहाँ पे हमने क्या लिखा है, फाइव आई, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो आपका नंबर है ना वो इस फॉर्म में है कि नहीं, देखो क्या है यहाँ पे बी आई, देखो यहाँ पे हमने लिखा है फाइव आई, राइट। और ये देखो इन्होंने क्या बोला था कि बी क्या होना चाहिए, रियल नंबर होना चाहिए। तो फाइव बताइए रियल नंबर है कि नहीं, जी हाँ बिल्कुल फाइव रियल नंबर है, ठीक है, ये रियल नंबर के अंदर ही आता है। तो देखो यहाँ पे जो कंडीशन दी गई थी इमेजिनरी नंबर के लिए उसको मतलब इस नंबर ने सेटिस्फाई कर दिया, इसीलिए हम बोल सकते हैं कि ये क्या है, ये हमारा इमेजिनरी नंबर है, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर एक और एग्जाम्पल हमने लिखा हुआ है टू आई, ठीक है। तो देखो ये बी आई के फॉर्म में है कि नहीं, जी हाँ बिल्कुल है ना। बी आई यहाँ पे देखो बी मतलब क्या, रियल नंबर, तो रियल नंबर के प्लेस पर यहाँ पर क्या है टू, और फिर उसके बगल में क्या है स्टूडेंट्स, ये आई है, राइट। तो इसीलिए ये नंबर भी आपका कैसा नंबर है, इमेजिनरी नंबर है। यानी कि सुनिए ध्यान से, अगर किसी रियल नंबर में आ, मतलब कोई रियल नंबर है जैसे कि फोर, ठीक है, और इसके साथ मैंने ये आई लगा दिया तो ये कौन सा नंबर बन जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका इमेजिनरी नंबर, ठीक है। और ये जो आई आपको दिखाई दे रहा है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं पता है आपको, इसको कहते हैं आयोटा, आई ओ टी ए। ये क्या होता है स्टूडेंट्स, ये आपका आयोटा होता है, ठीक है। तो इमेजिनरी नंबर को हम लोग ये आयोटा से ही रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि हमारे पास ये रियल नंबर्स तो थे, इतने सारे नंबर्स थे, फिर हमें ये नंबर की क्या ज़रूरत है ना, क्यों ये लाया गया। तो देखो बच्चों, आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ, तब पता चलेगा कि इमेजिनरी नंबर की ज़रूरत हमको क्यों पड़ी। देखो यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है x square plus four which is equal to zero, ठीक है। मैंने आपसे इसका सॉल्यूशन पूछा, आप मुझे बताइए किसका वैल्यू, एक्स का वैल्यू, ठीक है। तो चलो एक्स का वैल्यू फाइंड करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं हमें मिलता है कि नहीं। यहाँ पर क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस फोर को उस साइड ले लो, उधर जाने के बाद ये क्या हो जाएगा माइनस फोर, यानी कि x square which is equal to क्या आया स्टूडेंट्स, माइनस फोर, राइट। तो बताइए मुझे एक्स का कोई ऐसा वैल्यू अगर मैं उसका स्क्वायर करूँ ना तो मुझे आंसर मिलना चाहिए माइनस फोर। कोई ऐसा नंबर है क्या स्टूडेंट, सोचिए। अगर आपने बोला कि टू ले लो, चलो एक्स का वैल्यू हम लोग टू ले लेते हैं। अगर मैंने एक्स का वैल्यू टू लिया और फिर मैंने इसका स्क्वायर किया तो आंसर कितना आएगा, टू का स्क्वायर क्या होता है फोर, ठीक है। हमें क्या चाहिए, माइनस फोर चाहिए, मतलब x का वैल्यू हमें यहाँ पे नहीं मिला।
अभी आप बोलेंगे कि माइनस टू लेकर के देखो, चलो माइनस टू ले लेते हैं। मैंने ना x का वैल्यू माइनस टू ले लिया, ठीक है। अब इसका स्क्वायर अगर मैं करूं तो माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा, माइनस टू का स्क्वायर मतलब क्या, माइनस टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दो बार, माइनस माइनस मिलकर के क्या हो जाएगा प्लस, और टू टू ज़ा फोर। देखो यहाँ पर अगर मैंने माइनस टू लिया तो भी इसका आंसर किस में आया, प्लस में ही आया, है ना। यानी x का वैल्यू हमें यहाँ पे रियल नंबर में अगर हम चाहें तो वो नहीं मिलने वाला है ना, क्योंकि कोई ऐसा नंबर है ही नहीं जिसका मैं स्क्वायर करूँ तो मुझे क्या मिले, माइनस फोर मिले, ठीक है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें जरूरत पड़ी किसकी, तो ये इमेजिनरी नंबर की जरूरत पड़ी, ठीक है। देखिएगा अभी इमेजिनरी नंबर से हमें इसका आंसर मिल जाएगा। किसका आंसर मिलेगा, एक्स का वैल्यू मिलेगा। कैसे, सुनो आपको बताती हूँ, देखो एकदम ध्यान से। यहाँ पे लिखा है x which is equal to, ये स्क्वायर को उस साइड ले लो तो ये रूट के अंदर क्या आ जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा, ठीक। फिर उसके बाद ये जो माइनस फोर है ना, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, फोर इंटू माइनस वन करके लिख सकते हैं, है ना। अब इन दोनों को अलग अलग कर दो, यानी कि रूट फोर को अलग कर देना और ये जो रूट के अंदर माइनस वन है ना इसको अलग कर दो, ठीक है। फिर ध्यान से देखो, स्क्वायर रूट ऑफ फोर क्या होता है, टू होता है, तो ये लीजिए मैंने टू लिख दिया। और ये जो square root of minus one है ना, इसका वैल्यू क्या होता है बच्चों, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना, इसको ध्यान में रखना। देखो i which is equal to क्या होता है, square root of minus one, right. तो ये जो स्क्वायर रूट के अंदर माइनस वन है, इसके प्लेस पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो आयोटा यानी कि आई लिख सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर मैंने देखो इसके प्लेस पर क्या लिख दिया, आई, और ये देखो मुझे एक्स का वैल्यू मिल गया, ठीक है। तो x का वैल्यू मुझे कैसे मिला, इमेजिनरी नंबर की मदद से मिला। अगर मैं रियल नंबर में इसका आंसर खोजने की कोशिश करती तो फिर मुझे नहीं मिलता, ठीक है। तो देखो इसी के लिए हमने क्या किया है, मतलब इसी के लिए इमेजिनरी नंबर को इंट्रोड्यूस किया गया, ताकि अगर मतलब कोई भी नंबर रहता है रूट के अंदर माइनस में तो फिर उसका आंसर फाइंड किया जा सके, ठीक है। तो ये इमेजिनरी नंबर के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई समझ में आई ना अच्छे से। चलिए अभी आगे चला जाए, पक्का ये सारी चीज़ें आप समझ गए ना। चलो अभी हम लोग किसकी बात करते हैं, तो जो हमारा मेन टॉपिक है स्टूडेंट्स, कॉम्प्लेक्स नंबर की हम लोग बात करते हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है, तो एकदम सीधा सा और सिंपल सा देखो, वो नंबर जिसमें रियल नंबर भी होता है, ठीक है, और इमेजिनरी नंबर भी होता है, दोनों एक साथ होते हैं, ऐसे टाइप के नंबर्स को हम लोग क्या कहते हैं, तो कॉम्प्लेक्स नंबर्स कहते हैं। जैसे यहाँ पर देखो एग्जाम्पल लिखा हुआ है, देखो थ्री प्लस फोर आई है ना, तो बताइए इसमें रियल पार्ट कौन सा है। देखो ये वाला जो पार्ट है ना, ये थ्री क्या होता है, थ्री आपका रियल नंबर होता है, ठीक। फिर बीच में प्लस का साइन है और यहाँ पे क्या है, फोर आई, तो फोर आई आपका क्या है स्टूडेंट्स, इमेजिनरी नंबर है, यानी कि इसके अंदर देखिएगा यहाँ पर रियल नंबर भी है और दूसरा इमेजिनरी नंबर भी है, दोनों एक साथ है ना। तो इसी टाइप के नंबर्स को हम लोग क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स कहते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे इसका डेफिनेशन बताया गया है, एक बार हम लोग डेफिनेशन की मदद से भी समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखो डेफिनेशन देख करके डरने का नहीं, बस उसको आप देखोगे ध्यान से समझोगे ना, आपको सारी चीजें फटाक से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो चलो देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि a number of the form a plus I b where a and b belongs to R and I क्या है, वो मतलब आई का वैल्यू क्या होगा? Square root of minus one with i square which is equal to minus one is called a complex number and is usually denoted by z ठीक है, इसका मीनिंग क्या है मैं आपको समझाती हूँ, सुनिए एकदम ध्यान से। देखो, वो नंबर जो किस फॉर्म में हो तो वो इस फॉर्म में हो। A प्लस आई बी के फॉर्म में हो। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये जो नंबर है, देखो इसके फॉर्म में है कि नहीं, पहले ए आना चाहिए, देखो यहाँ पे ए आया है, फिर क्या आना चाहिए आई बी तो देखो यहाँ पे ये बी है, ये आई है, ठीक है, ऐसे आगे पीछे हो सकता है, पहले आई लिख दो या फिर बी लिख दो। चलो मैं इसको सही कर देती हूँ, यहाँ पे हम पहले बी लिख देते हैं फिर आई लिख देते हैं, ठीक, ए प्लस बी आई इस फॉर्म में हो, है ना। जहां पर ए और बी किसको बिलोंग करने चाहिए, तो रियल नंबर को बिलोंग करने चाहिए, यानी कि ए का वैल्यू जो है वो कोई रियल नंबर होना चाहिए और बी का वैल्यू भी क्या होना चाहिए, कोई रियल नंबर ही होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आई का वैल्यू क्या होगा, तो हम जानते ही हैं आई का वैल्यू क्या होता है, square root of minus one, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो कि i square which is equal to minus one, है ना, क्योंकि देखो दोनों का मीनिंग सेम है, आप आई स्क्वायर माइनस वन बोलो या फिर i which is equal to square root of minus one बोलो, क्योंकि देखो ये स्क्वायर उधर जाएगा तो ये रूट के अंदर आ जाएगा, है ना, तो दोनों का मतलब सेम है, बराबर। तो इसी टाइप के नंबर को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। और कॉम्प्लेक्स नंबर को डिनोट किया जाता है किसकी मदद से, तो ये z की मदद से। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये जो नंबर लिखा है ना, इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, देखिएगा इस तरीके से मैं इसको लिख सकती हूँ कि z which is equal to क्या लिखा था, थ्री प्लस फोर आई, ठीक है। तो देखो ये आपका क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, ठीक है। अब जो आपका कॉम्प्लेक्स नंबर होता है ना, इसमें दो पार्ट होते हैं। कौन कौन से पार्ट्स होते हैं स्टूडेंट्स, एक तो होता है आपका रियल पार्ट और दूसरा होता है इमेजिनरी पार्ट, ठीक है। रियल पार्ट कौन सा है, तो देखो जिसके अंदर आई नहीं रहेगा, मतलब जिसके पास आई नहीं, उस पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, रियल पार्ट कहते हैं। और जिसमें आई है उस पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, इमेजिनरी पार्ट कहते हैं। जैसे आप लोग देख सकते हो ये जो थ्री है ना, थ्री के साथ आई दिखाई दे रहा है क्या, नहीं, ये तो बस ऐसे रियल नंबर है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा रियल पार्ट, बराबर। और देखो इसके साथ क्या है स्टूडेंट्स, आई है ना, तो ये आपका क्या हो जाएगा, इमेजिनरी पार्ट, ठीक है। और रियल पार्ट को हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, तो देखो इस तरीके से इसको दिखाया जाता है। आप ना दो तरीके से लिख सकते हो, या तो आर ई और फिर ब्रैकेट के अंदर जेड लिखिए, या फिर आप ऐसे भी इसको दिखा सकते हो आर और ब्रैकेट के अंदर जेड लिख करके, ठीक है, जैसे यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है। फिर इमेजिनरी पार्ट को हम लोग कैसे दिखा सकते हैं, तो देखिएगा I am लिखिए और ब्रैकेट के अंदर जेड लिख दीजिए, या फिर आप बस आई लिखो और ब्रैकेट के अंदर क्या लिख दो, जेड। यानी दो तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, इमेजिनरी पार्ट को दिखा सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये होता है आपका कॉम्प्लेक्स नंबर, समझ में आया ना। कॉम्प्लेक्स नंबर का एक और एग्जांपल आप लोगों को बताऊं, देखो मैंने इधर लिखा है सिक्स प्लस एट आई, ठीक है, तो ये भी आपका क्या हो सकता है, कॉम्प्लेक्स नंबर हो सकता है, ठीक है। इसी तरीके के और भी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं ना, जैसे कि मैंने इधर लिखा, क्या लिखूं, कुछ भी लिख सकते हैं, फोर प्लस और यहाँ पे लिख दिया थ्री आई, ठीक है। तो ये भी आपका क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है। अभी आपके दिमाग में अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर आ रहा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। वैसे हर टाइम ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे प्लस ही आए, कभी माइनस भी आ सकता है। चलो यहाँ पे मैंने माइनस का साइन लगा दिया, ठीक है, प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है। बस आपको ये ध्यान में रखना है कि एक पार्ट कैसा होना चाहिए, रियल होना चाहिए और दूसरा इमेजिनरी होना चाहिए, तभी आप उसको कॉम्प्लेक्स नंबर बोल सकते हो, ठीक है बच्चों। क्लियर है कॉम्प्लेक्स नंबर। अब यहाँ पे लास्ट में एक और चीज़ देख लीजिए, सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, यानी कि अगर हमें कॉम्प्लेक्स नंबर का सेट लिखना है तो उसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, तो इसका आंसर आप लोगों को बताना पड़ेगा। चलो आपको समझाती हूँ। देखो जो कॉम्प्लेक्स नंबर का सेट होता है ना, उसको हम लोग सी से डिनोट करते हैं। सेट के बारे में तो आप लोग जानते ही हैं ना, ऑलरेडी पढ़ा है ना सेट के बारे में। तो देखो यहाँ पे करली ब्रैकेट हम लोग लिखेंगे, फिर उसके बाद इसके अंदर ना कॉम्प्लेक्स नंबर का जो फॉर्म है उसे हम लिखते हैं, क्या है, ए प्लस बी आई, ठीक है। देखो C is the set of A plus B I where A क्या हो जाएगा, ए एंड बी किसको बिलोंग करने चाहिए, रियल नंबर को बिलोंग करने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आई है ना, इसका वैल्यू क्या होता है, square root of minus one, ठीक है। तो देखो कॉम्प्लेक्स नंबर के सेट को इस तरीके से लिखा जाता है। देखो कितना सिंपल है, यहाँ पे उसका फॉर्म लिखा, फिर ए और बी क्या होने चाहिए वो हमने बता दिया, जिसमें आई का वैल्यू क्या होना चाहिए, तो ये होना चाहिए square root of minus one, ठीक है। तो ये होता है मतलब इसको लिखने का तरीका सेट के फॉर्म में, राइट। तो यहाँ पर हमने नंबर्स के बारे में जाना, कॉम्प्लेक्स नंबर्स के बारे में जाना। तो आप लोग एक काम करो, पहले ना इसको नोट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर उसके बाद मैं आपको कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में कुछ और बातें बताती हूँ। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और जो हमारा अगला टॉपिक है उसको हम लोग देखते हैं। तो अगला टॉपिक क्या है, अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स, यानी कि अगर हमें कॉम्प्लेक्स नंबर का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन करना है तो हम कैसे करेंगे। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एडिशन की, यानी कि अगर आपके पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं और दोनों को हमें क्या करना है, प्लस करना है, तो हम कैसे कर सकते हैं। तो देखिए आपको एग्जाम्पल की मदद से बताती हूँ, आप लोग देख सकते हो ये है आपका पहला कॉम्प्लेक्स नंबर, ये है दूसरा, ठीक है। दोनों को हमें क्या करना है बच्चों, प्लस करना है। तो हम कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले आपको क्या करना है ना, ये जो ब्रैकेट्स मैंने लगाए हैं ना, इन्हें आपको हटा देना है। तो चलिए ब्रैकेट्स को हम हटा देते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस फोर आई, फिर plus three plus three I, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि जो कॉम्प्लेक्स नंबर होता है इसमें दो पार्ट होते हैं, पहला होता है रियल पार्ट, दूसरा होता है इमेजिनरी पार्ट, ठीक है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, रियल पार्ट को रियल पार्ट के साथ लेकर के सॉल्व करना है और इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी पार्ट के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा रियल पार्ट्स कौन कौन से हैं, ये और ये, ठीक है। तो दोनों को जोड़ दो, तीन दो कितना होता है, पाँच होता है ना, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे पाँच, ठीक है। फिर इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी के साथ सॉल्व कीजिए तो four i plus three i, चार प्लस तीन कितना होता है, सात होता है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा सेवन आई और यही हो जाएगा आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, एडिशन करते हैं, किसका, कॉम्प्लेक्स नंबर्स का, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पे सब्ट्रैक्शन की बात करते हैं तो देखिएगा दो यहाँ पे नंबर्स दिए गए हैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स, तो हमें क्या करना है, ये वाले नंबर में से इसको माइनस करना है। तो कैसे होगा, देखो पहले तो आपको क्या करना है, ब्रैकेट को हटा देना है, ठीक है।
ध्यान से देखो, इधर क्या है? फोर प्लस थ्री आई, ये लीजिए मैंने लिख दिया, है ना? और अगर मैं ये वाला ब्रैकेट हटाऊँगी तो होगा क्या? ये जो माइनस है ना, ये दोनों के पास चला जाएगा, ठीक है? तो माइनस प्लस क्या होता है? माइनस, यानी कि यहाँ पर क्या आएगा बच्चों? माइनस टू आएगा। फिर माइनस प्लस क्या होता है? माइनस, यानी कि यहाँ पर आएगा माइनस आई, ठीक है? फिर मैंने आपको क्या बताया था? रियल पार्ट को रियल पार्ट के साथ सॉल्व करो और जो इमेजिनरी पार्ट है इमेजिनरी पार्ट के साथ। तो यहाँ पे देखिएगा फोर और ये टू, ये दोनों क्या है? रियल पार्ट्स है ना। तो देखो हम लोग क्या करेंगे, चार में से दो को माइनस करेंगे, बताइए यहाँ पे क्या आएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। फिर ये दोनों क्या है, इमेजिनरी पार्ट्स हैं। तो देखिए three i minus i, answer क्या आएगा बच्चों पता है आपको, यहाँ पे आ जाएगा टू आई। समझ पा रहे हो कि नहीं मेरी बातों को? जैसे यहाँ पर क्या है आई, तो आई को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, वन आई करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो three i minus one i, अगर मैं तीन में से एक को माइनस करूँ तो आंसर मुझे कितना मिलेगा, दो मिलेगा ना। तो वही मैंने लिखा है इधर टू आई, ठीक है। तो ये हो गया मेरा फाइनल आंसर। इस तरीके से सब्ट्रैक्शन किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग किसकी बात करेंगे स्टूडेंट्स, मल्टीप्लिकेशन की हम बात करेंगे। जैसे कि हमारे पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं, इन्हें हमें क्या करना है, एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो फिर कैसे करना होगा, देखो आपको क्या करना है, सुनो एकदम ध्यान से। यहाँ पे देखो ये दो नंबर्स है ना, तो आप क्या करोगे, इसका मल्टीप्लाई ये ब्रैकेट के अंदर करोगे, फिर ये जो इमेजिनरी वाला पार्ट है ना, इसका भी मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट के अंदर ही करोगे। कैसे, देखो पहले यहाँ पे टू को लिख दीजिएगा, फिर इसके बगल में इस ब्रैकेट को लिख दो थ्री माइनस टू आई। क्या लिखा मैंने, ये टू को लिखा, फिर ब्रैकेट के अंदर में इसको लिख दिया, ठीक है, क्योंकि मुझे क्या करना है, इसका मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट के अंदर करना है। फिर उसके बाद क्या है, प्लस थ्री आई, ये लीजिए मैंने लिख दिया, ठीक है। और थ्री आई के बगल में हम क्या लिखेंगे, मतलब मल्टीप्लाई करना होगा ना इस ब्रैकेट को, तो इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। अब चलो मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिएगा टू का मल्टीप्लाई अगर मैं थ्री में करूँ तो आंसर कितना आएगा, सिक्स आ जाएगा। टू का मल्टीप्लाई इसमें कर दूँ तो टू टू ज़ा फोर, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा फोर आई, ठीक है। फिर देखो इसका मल्टीप्लाई इसमें कर दो तो थ्री थ्री ज़ा क्या होता है बच्चों, नाइन होता है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन आई, ठीक है। फिर three i into minus two i, तो थ्री टू ज़ा क्या होता है, सिक्स होता है, और प्लस माइनस माइनस, यानी कि यहाँ पे आएगा माइनस सिक्स। और देखो आई इंटू आई, यहाँ पे क्या आ जाएगा, आई का स्क्वायर, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आई। अभी इधर ध्यान से देख लीजिए, यहाँ पे लिखा मैंने सिक्स, ये देखो minus four i plus nine i, तो नौ में से चार को माइनस करना पड़ेगा ना, नौ में से चार को माइनस करो, बताओ कितना आएगा, पाँच आएगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, पाँच लिख देंगे, माइनस में कि प्लस में। तो देखिएगा इन दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है, ये नंबर बड़ा है ना, ये किसमें है, माइनस प्लस में है ना, इसके लिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, ठीक है। और आई भी हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा, तो ये मैंने लिख दिया। उसके बाद से देखिएगा यहाँ पे क्या है, माइनस सिक्स लिख दिया। ये जो आई स्क्वायर है ना, इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, तो इसके प्लेस पे हम लिख सकते हैं माइनस वन। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि आई स्क्वायर का जो वैल्यू है ना, वो किसके इक्वल होता है, माइनस वन के इक्वल होता है। मैंने आपको पीछे बताया था ना, याद रख लो, सुन लो एक बार फिर से बता रही हूँ, आई स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन के इक्वल होता है, ठीक है। इसीलिए तो मैंने बोला था कि i which is equal to क्या होता है, square root of minus one, क्योंकि ये स्क्वायर वहां पर गया तो जाकर के ये रूट बन गया, ठीक है। तो इसके प्लेस पे मैंने माइनस वन लिख दिया, तो बताइए अब यहाँ पे क्या आएगा स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे सिक्स प्लस फाइव आई और माइनस माइनस मिल करके प्लस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। छः छः मिला करके कितना हो जाएगा बारह, यानी कि यहाँ पर क्या आएगा बारह प्लस फाइव आई, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर। इस तरीके से क्या करना होता है, मल्टीप्लिकेशन करना होता है, ठीक है। चलो अभी हम लोग नेक्स्ट किसकी बात करेंगे, तो ये डिवीजन की बात करेंगे। अगर हमें डिवीजन करना है कॉम्प्लेक्स नंबर्स का तो फिर हम कैसे कर सकते हैं, तो देखिएगा बच्चों ये भी सिंपल ही है। देखो जैसे हमारे पास दो नंबर्स हैं, हम देख सकते हैं ऊपर एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, नीचे एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, ठीक है। हमें क्या करना है, डिवाइड करना है ना, तो आपको क्या करना होगा, जो डिनोमिनेटर है ना वहां से ये जो आयोटा है यानी कि जो आई है ना उसे आपको हटाना पड़ेगा, ठीक है। अब ये कैसे हटेगा, क्या करोगे, इसके कॉन्जुगेट से आप ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे। क्या बोला मैंने, कॉन्जुगेट। कॉन्जुगेट आप लोग को पता है, नहीं पता ना। चलो पहले हम लोग ये कॉन्जुगेट देख लेते हैं, फिर मैं इस पे आती हूँ, ठीक है। देखो अगर आपको कॉम्प्लेक्स नंबर का कॉन्जुगेट बताना है तो फिर आप कैसे बता सकते हैं, तो देखो एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। यहाँ पे क्या है, थ्री प्लस फोर आई, मुझे इसका कॉन्जुगेट बताना है, तो मैं क्या करूंगी पता है आपको, जैसे कि इसमें दो पार्ट्स है, एक तो रियल दूसरा इमेजिनरी है ना। तो जो इमेजिनरी वाला पार्ट रहेगा ना स्टूडेंट्स, उसके साइन को हमें कर देना है चेंज। जैसे कि ये देखो ये किस में है, प्लस में है ना, तो जब मैं इसका कॉन्जुगेट लिखूंगी तो फिर यहाँ पे क्या मतलब क्या आना चाहिए, क्या आएगा, माइनस आएगा। देखो ऐसे थ्री माइनस फोर आई, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्या है कि अगर हमें कॉम्प्लेक्स नंबर का कॉन्जुगेट बताना है तो हम लोग क्या करते हैं, इमेजिनरी पार्ट के साइन को चेंज कर देते हैं, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे क्या है, seven i minus two i, बराबर। तो इसमें देखिएगा इमेजिनरी पार्ट कौन सा है, तो मैंने आपको सिखाया था ना, इमेजिनरी पार्ट वो होता है जिसके साथ आई होता है, तो आई किसके साथ है, इसके साथ है, यानी ये है इमेजिनरी पार्ट, ठीक है। तो इसके कॉन्जुगेट के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके साइन को बदल देंगे। तो ये देखो प्लस में है ना, तो अगर मुझे इसका कॉन्जुगेट बताना है तो मैं क्या लिखूंगी, माइनस सेवन आई, और बाकी रियल वाला तो वैसा ही रहेगा, रियल में कुछ भी चेंज मत कीजिएगा, ठीक है। वैसे ही इसका भी बता दो, चलो इन दोनों में इमेजिनरी पार्ट कौन सा है, ये है इमेजिनरी पार्ट जो किसमें है, प्लस में है। अगर मुझे इसका कॉन्जुगेट बताना है तो फिर मैं इसके साइन को चेंज कर दूंगी, यानी कि यहाँ पे क्या मतलब क्या आ जाएगा, seven minus root over five i, ठीक है। समझ पाए कि नहीं। और एक और बात सुन लीजिए, जैसे कि कॉम्प्लेक्स नंबर को हम लोग z से डिनोट करते हैं, और अगर इसका कॉन्जुगेट मैं आपसे पूछूं तो उसको किससे डिनोट किया जाता है, z बार से, यानी z लिखने का और उसके ऊपर ये इस तरीके से लाइन खींच दो, वो हो जाएगा z बार, ठीक है। तो आपको कॉन्जुगेट समझ में आया ना, कॉन्जुगेट में हम क्या करते हैं, साइन को बदल देते हैं, लेकिन किसके साइन को बदलते हैं, जो इमेजिनरी पार्ट रहता है उसी के साइन को हम लोग बदल देते हैं, ठीक है। तो चलो अब यहाँ पर आ जाओ, मैंने आपको क्या बोला था कि जो डिनोमिनेटर है उसके कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर देखिएगा डिनोमिनेटर में क्या है, वन माइनस आई है ना, तो इसका कॉन्जुगेट क्या होगा स्टूडेंट्स, तो देखो यहाँ पर ये है इमेजिनरी पार्ट है ना, जो किसमें है, माइनस में है, तो इसका कॉन्जुगेट क्या हो जाएगा, वन प्लस आई, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा प्लस, देखो ऐसे वन प्लस आई ऊपर और यहाँ पे नीचे, यानी कि ऊपर नीचे मुझे क्या करना है, इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन करना है, राइट। अब आपको क्या करना होगा, तो देखिए एकदम सिंपल है, इसका मल्टीप्लाई इसमें कर दो और फिर देखो मैं आपको लिख करके बताती हूँ, यहाँ पे लिखेंगे टू प्लस थ्री आई, ठीक, फिर वन प्लस आई और नीचे क्या आएगा बच्चों, तो नीचे भी देखो वन माइनस आई और फिर इंटू वन प्लस आई, ठीक। अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो हम क्या करेंगे देखो, और इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे। मल्टीप्लिकेशन कैसे किया जाता है आप जानते ही हैं। और यहाँ पे ना हम लोग एक फॉर्मूला लगा सकते हैं। कौन सा फॉर्मूला लगा सकते हैं, ये वाला फॉर्मूला आप लोगों ने सीखा है ना, A square minus B square. बोलो जल्दी से क्या होता है, A plus B into A minus B होता है, है ना, यही तो होता है। तो यहाँ पे आप समझिएगा, समझ लीजिए ये ए है और ये बी है, ठीक है। तो देखो क्या है, A minus B, A minus B, फिर ए प्लस बी, दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन। यहाँ पे भी तो वैसे ही था ना, तो जब भी ऐसा कुछ रहता है तो हम उसको कैसे लिख सकते हैं, A square minus B square करके लिख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, देखो यहाँ पे नीचे तो ये आ जाएगा वन का स्क्वायर यानी ए का स्क्वायर, फिर माइनस बी का स्क्वायर यानी कि आई का स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और ऊपर क्या करना है, तो हमें मल्टीप्लाई करना है किसका किसका, तो देखो टू का मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट में कर देंगे यानी कि वन प्लस आई में, फिर ये जो थ्री आई है इसका भी मल्टीप्लाई हम लोग इस ब्रैकेट में कर देंगे यानी कि वन प्लस आई में हम इसका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, ठीक है। तो चलो अब मल्टीप्लाई करो, टू वन से क्या होता है बच्चों, टू होता है, फिर टू इंटू आई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू आई, फिर थ्री आई का मल्टीप्लाई वन में कर दो तो यहाँ पे आएगा थ्री आई, और थ्री आई का मल्टीप्लाई आई में करोगे तो क्या आएगा, थ्री आई का स्क्वायर, ठीक। और नीचे क्या आएगा, वन का स्क्वायर करने पे वन और आई का स्क्वायर, बताइए आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है, यहाँ पे हमने देखा था ना माइनस वन, तो इसके प्लेस पर हम लोग क्या लिख देंगे स्टूडेंट्स, माइनस वन लिख देंगे, ठीक है। अब बताइए यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, तो देखिएगा इधर टू है तो टू लिखना, फिर ये देखो two I plus three I दोनों मिला करके फाइव आई हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे फाइव आई, ठीक है। फिर ये देखो यहाँ पे क्या है, प्लस थ्री आई का स्क्वायर, तो आई स्क्वायर के प्लेस पे हम लोग माइनस वन लिख सकते हैं। अभी नीचे क्या आएगा, वन माइनस माइनस मिल करके इधर हो जाएगा प्लस, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा प्लस वन। चलो अब आगे देख लेते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, देखिएगा यहाँ पे लिखा है टू प्लस फाइव आई, फिर माइनस प्लस माइनस, मतलब यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री और नीचे क्या आएगा, टू आएगा, क्योंकि एक प्लस एक क्या होता है, दो होता है, ठीक है। अब इधर देख लो जरा, बस आंसर मिलने वाला है, रुको। टू माइनस थ्री करेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन आएगा, है ना, क्योंकि ग्रेटर नंबर के आगे माइनस का साइन है, इसके लिए यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा। फिर यहाँ पे लिखेंगे फाइव आई अपॉन में आ गया टू। अब दोनों को अलग अलग करके लिख दो, यानी कि माइनस वन बाई टू लिख दीजिए, फिर यहाँ पे प्लस का साइन, फिर आप क्या करोगे five five I upon two करके लिख दीजिए और यही आपका हो जाएगा फाइनल आंसर। यानी इस तरीके से क्या किया जाता है स्टूडेंट्स, डिवीजन किया जाता है, ठीक है। अच्छा ये अलग अलग करके लिख सकते हैं ना, इसमें तो आपको कुछ भी डाउट नहीं है, बता दीजिएगा। देखिए ये जो टू है ना, हमने क्या किया, ये दोनों के अपॉन में लेकर के लिख दिया और ऐसे हम लिख सकते हैं क्योंकि दोनों का मतलब सेम है। अगर मैं दोबारा से इसको सॉल्व करना चाहूँ तो देखिएगा ऊपर वाले टर्म्स आपस में जुड़ जाएंगे और ये टू एक बार आ जाएगा, है ना। तो ऐसे डिवीजन किया जाता है, इसे भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। अभी नेक्स्ट हम लोग क्या देखने वाले हैं, equality of two complex numbers, ठीक है। तो इसकी हेल्प से भी हम लोग कई सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, इसीलिए आपको ये पता होना चाहिए equality of two complex numbers, ठीक है। एकदम सिंपल है, देखो जैसे यहाँ पे दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं, ये देखो x plus y i which is equal to four plus three i, ठीक है। आपसे पूछा गया, आपसे पूछा गया ना कि आप ना एक्स और वाई के वैल्यूज बताइए, तो फिर आप कैसे बताएंगे, दोनों को कंपेयर कर दीजिए, इक्वल कीजिए, क्योंकि दोनों के बीच में इक्वल का साइन है ना इसके लिए, ठीक है। तो जब आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा, यहाँ से x का वैल्यू बताओ, x का वैल्यू क्या है, तो x के प्लेस पर इधर क्या है, फोर है ना, इसके लिए x का वैल्यू हमें क्या मिलेगा, फोर मिलेगा, ठीक है। वैसे ही देखिएगा y का वैल्यू हमें क्या मिलेगा, तो y के प्लेस पर क्या है स्टूडेंट, देखो यहाँ पे क्या है y i, बराबर। तो देखो यहाँ पे इमेजिनरी पार्ट में क्या है, थ्री आई, तो y के प्लेस पर क्या है, देखो i के प्लेस पर i है ना, तो y के प्लेस पर थ्री, यानी कि y का वैल्यू हमें क्या मिलेगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर थ्री मिल जाएगा, ठीक है। तो ये जो equality of two complex numbers है ना, इसकी मदद से भी हम लोग कई सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, इसीलिए आपको ये बात पता होनी चाहिए। आ, समझ लीजिए कैसे करना है। देखो जैसे कि दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स है, अगर वो दोनों इक्वल है ना, तो आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से कंपेरिजन करके दिए गए वेरिएबल्स के वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। समझे मेरी बातों को। अब यहाँ पे लास्ट में एक और बात देख लेते हैं, स्केलर मल्टीप्लिकेशन। अब ये क्या होता है, ये भी एकदम सिंपल सा है, सुनिए ध्यान से। यहाँ पे हमने क्या लिखा है, z which is equal to four plus five i, बराबर। अब मुझे क्या करना है ना, ये जो z है ना, मतलब इसमें ना किसी भी कांस्टेंट से मुझे मल्टीप्लाई करना है, जैसे कि, अम, क्या लिया जाए, चलो थ्री ले लेते हैं ना। मैंने बोला कि मुझे ना ये z में क्या करना है, थ्री से मल्टीप्लाई करना है, तो मैं क्या लिखूंगी, थ्री जेड लिखूंगी, है ना। अब थ्री जेड लिखने का मतलब क्या है, यहाँ पर भी थ्री आ जाएगा, देखो इस तरीके से थ्री और फिर ब्रैकेट के अंदर ये आ जाएगा, है ना, यानी कि z, देखो थ्री जेड, z का वैल्यू क्या है, फोर प्लस फाइव आई, तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा फोर प्लस फाइव आई और इसके बाहर क्या है थ्री, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया थ्री, ठीक है। अब ये जो थ्री का मल्टीप्लाई है ना, वो मैं ब्रैकेट में कर सकती हूँ, तो चलो फिर कर देते हैं। थ्री फोर सा क्या हो जाएगा ट्वेल्व प्लस थ्री फाइव सा क्या हो जाएगा फिफ्टीन आई, ठीक है। तो ये होता है बच्चों आपका स्केलर मल्टीप्लिकेशन। स्केलर मल्टीप्लिकेशन मतलब क्या, किसी भी कांस्टेंट से हम लोग क्या कर सकते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। याद रखना जो कॉम्प्लेक्स नंबर रहेगा ना, उसमें जितने भी टर्म्स रहेंगे सभी में हमें मल्टीप्लाई करना होता है। जैसे कि यहाँ पे दो टर्म्स थे तो दोनों में मैंने मल्टीप्लाई किया, ठीक है। तो ये होता है आपका स्केलर मल्टीप्लिकेशन, है ना। तो यहाँ पे अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर होता है खत्म, और ये हमने कॉन्जुगेट भी देख लिया। अब क्या बचा हुआ है, तो एक और टॉपिक बचा हुआ है बच्चों, आई को लेकर के पावर्स ऑफ आई, ठीक है। तो आप एक काम करो, पहले इतना लिख लो, फिर उसके बाद हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, और फिर उसके बाद ये वीडियो को हम लोग ख़त्म करेंगे, ठीक है। ये अलग है, ये कॉन्जुगेट अलग है, और बाकी तो अलग आपको दिखाई दे रहा है।
बच्चों यहाँ पर देखिएगा अगला कंसेप्ट हमारा क्या है, पावर्स ऑफ आई, यानी कि आई के जो पावर्स होते हैं ना इसके बारे में हम लोग समझेंगे। तो देखिए एक बात तो आप लोग जानते ही हैं कि अगर बस आई दिया गया है तो इसका वैल्यू क्या होता है, रूट के अंदर माइनस वन, ठीक है। और अगर आई स्क्वायर है तो फिर इसका वैल्यू क्या होता है, माइनस वन होता है। ये तो मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है। फिर आई क्यूब, इसका वैल्यू क्या होता है, क्या आप जानते हैं, नहीं जानते ना, कोई बात नहीं, अभी बता देती हूँ, सुनिएगा ध्यान से। देखो ये जो आई क्यूब है ना, इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, ऐसे करके लिख सकते हैं ना, आई स्क्वायर इंटू आई, है ना। देखो मैंने क्या किया, मतलब इसी को थोड़ा सा स्प्लिट कर दिया, ठीक है। फिर ध्यान से समझिएगा, आई स्क्वायर का वैल्यू क्या है, माइनस वन है ना, तो इसके प्लेस पर मैंने माइनस वन लिखा और फिर इसके बगल में है आई, दोनों का मल्टीप्लाई करो, बताओ यहाँ पे क्या आएगा, माइनस आई। यानी कहने का मतलब क्या है कि आई क्यूब का वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं, माइनस आई लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि आई क्यूब का वैल्यू बताइए तो फिर आप डायरेक्टली वहां पे बोल दीजिएगा माइनस आई, ठीक है। फिर आई रेज टू फोर का वैल्यू क्या होता है बच्चों, तो इसका डायरेक्ट वैल्यू होता है प्लस वन। कैसे, सुनिए ध्यान से। ये जो आई रेज टू फोर है ना, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, I square into I square करके लिख सकते हैं, है ना। इसको मैंने स्प्लिट कर दिया। फिर एक बात तो आप जानते ही हैं कि आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है, माइनस वन इंटू ये वाले भी आई स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन हो जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, माइनस माइनस मिल करके प्लस और वन वन सा क्या होता है वन, यानी कि आई रेज टू फोर का वैल्यू क्या होता है, प्लस वन होता है, ठीक है। तो ये जो चारों वैल्यूज है ना, ये आपको अच्छे से पूरा दिमाग में रखना है। अगर कहीं पे आया ये I raise to four direct answer लिखने का उधर वन, अगर आई क्यूब आया तो माइनस आई, आई स्क्वायर आया तो माइनस वन और आई आया तो square root of minus one, ठीक है। तो ये चारों आपको याद हो जाएंगे ना। चलो यहाँ पे कुछ और बातें हम लोग कर लेते हैं। जैसे कि अगर आपको इस तरीके से कुछ दिया गया है I raise to four N, यानी कि जो आई का पावर है ना, अगर वो फोर एन के फॉर्म में है, ठीक है। ये एन का मतलब क्या होता है, एन फॉर नेचुरल नंबर्स। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है n belongs to natural number, okay. मतलब यहाँ पे one two three four five six इस तरीके का कोई भी नंबर्स हो सकते हैं, लेकिन याद रखना वो नेचुरल नंबर ही होना चाहिए, ठीक है। तो अगर इस फॉर्म में कोई भी आपका मतलब नंबर दिया गया है तो आप क्या कर सकते हो, उसका डायरेक्ट वैल्यू क्या लिख सकते हो, प्लस वन लिख सकते हो, ठीक है। ये होता है फॉर्मूला, जिसे आप लोग को ध्यान में रखना है, क्योंकि एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम पे हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। एक एग्जाम्पल की मदद से आपको समझाती हूँ, सुनिए। यहाँ पर मैंने लिखा आई रेज टू, यहाँ पे ना फोर का कोई मल्टीपल लेते हैं तो फोर का मल्टीपल थर्टी टू होता है ना, चलो मैंने यहाँ पे थर्टी टू ले लिया, ठीक है। अब इसका वैल्यू आप लोगों को बताना है, तो इसका डायरेक्ट वैल्यू तो हमने सीखा नहीं, हमने तो बस ये चार तक ही सीखा है। अब ये आ गया, इसका क्या किया जाए, तो ये जो फॉर्मूले मैंने आपको इधर लिख करके रखे हुए ना, इसी का हम यूज करके क्या करेंगे, इसका वैल्यू बताएंगे। तो कैसे बताएंगे, देखो हमें क्या करना होगा, इसको फोर से डिवाइड करना होगा। तो अगर मैं थर्टी टू को फोर से डिवाइड करूँ तो बताइए आंसर कितना आएगा। फोर से इसको डिवाइड करते हैं कितने बार में जाएगा, आठ बार में जाएगा ना, फोर एट ज़ा होता है थर्टी टू, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा क्या आ गया, इसका क्वोशंट एट आ गया, राइट।
तो ये 32 को हम और किस तरीके से लिख सकते हैं, ऐसे करके लिख सकते हैं ना, I raise to four into eight, क्योंकि हम जानते हैं फोर एट ज़ा क्या होता है, थर्टी टू होता है, ठीक है। तो ध्यान से देखो क्या ये इससे मैच कर रहा है, यहाँ पे देखो क्या है, I raise to four n, और यहाँ पे भी तो वही है ना, I raise to four into eight, eight for क्या नेचुरल नंबर, राइट, यानी ये दोनों एक दूसरे से मैच कर रहे हैं। तो फिर आप इसका डायरेक्ट वैल्यू यहाँ पे क्या लिख सकते हो, प्लस वन लिख सकते हो, क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया I raise to four n क्या होता है, प्लस वन होता है, इसके लिए मैंने यहाँ पे प्लस वन लिख दिया है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आई ना अच्छे से, कैसे कर सकते हैं। चलो एक फॉर्मूला तो आप समझ गए, अब यहाँ पे दूसरा वाला फॉर्मूला देख लीजिएगा। अगर ऐसा कुछ रहता है I raise to four n plus one, यानी फोर एन तो रहेगा ही, लेकिन उसके साथ है वन, ठीक है, तो फिर आप उसका डायरेक्ट वैल्यू क्या लिख सकते हो, आई लिख सकते हो, प्लस आई, ठीक है। अब ये भी हम लोग एक एग्जाम्पल की मदद से समझ लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा है I raise to thirty three, बराबर। अभी जो थर्टी थ्री है ना, चलो इसको डिवाइड करो, अभी पता लग जाएगा आपको, सुनिए ध्यान से, कितने बार में, आठ बार में जाएगा थर्टी टू, माइनस करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे रिमाइंडर आ जाएगा वन, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनो, ये जो थर्टी थ्री है इसको हम और किस तरीके से लिख सकते हैं, तो ऐसे करके लिख सकते हैं ना, I raise to four into eight और प्लस वन, क्योंकि फोर एट ज़ा क्या हो जाएगा थर्टी टू, और थर्टी टू में हमें जब वन को हम प्लस करेंगे तभी जाके हमें थर्टी थ्री मिलेगा, है ना। तो हमने क्या किया, थर्टी थ्री को इस तरीके से लिख दिया। अब इसका डायरेक्ट वैल्यू अगर हमें बताना है तो फिर हम क्या बताएंगे, यहाँ पे लिख देंगे प्लस आई, ठीक है। ये हमें कैसे पता चला, तो ये फॉर्मूले की हेल्प से पता चला, क्योंकि हमने देखा था I raise to four n plus one क्या होता है, आई के इक्वल होता है, ठीक है, फोर एन प्लस वन, तो इसीलिए इसका डायरेक्ट आंसर हमने लिख दिया आई, ठीक है। अगला वाला देख लीजिएगा, अगर ऐसा कुछ है फोर एन प्लस टू है, यहाँ पे वन था, लेकिन अगर हमने टू को प्लस कर दिया फोर एन में, तो फिर उसका डायरेक्ट आंसर आप क्या बोल सकते हो, माइनस वन बोल सकते हो। एग्जाम्पल की मदद से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा है, क्या लिखूं, आई रेज टू फोर का मल्टीपल और उससे दो आगे जाना है ना, तो यहाँ पे हम लोग ट्वेंटी टू ले लेते हैं, बराबर। चलो इसको फोर से डिवाइड करते हैं, तो अगर हम ट्वेंटी टू को फोर से डिवाइड करें तो आंसर कितना आएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, माइनस करेंगे तो यहाँ पे ट्वेंटी ना, यस टू आएगा, यहाँ पे ज़ीरो, ठीक है। तो देखो ये जो ट्वेंटी टू है इसको हम और किस तरीके से लिख सकते हैं, तो ऐसे करके लिख सकते हैं ना, I raise to four into five plus two. देखो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस टू करेंगे तभी जाके हमें ट्वेंटी टू मिलेगा, है ना। तो इस तरीके से हमने इसको लिख दिया। अब इसका डायरेक्ट वैल्यू आप लोग क्या बता सकते हो, माइनस वन बता सकते हो। कैसे हमने बताया, अपने मन से बताया क्या? नहीं, हमने ये फॉर्मूला देखा था, इसमें से देख करके हमने बताया कि इसका डायरेक्ट आंसर क्या होगा, माइनस वन ही होगा। ओके, बात समझ में आई आपको। फिर यहाँ पे लास्ट वन देख लीजिएगा, अगर फोर एन प्लस थ्री है, I raise to four n plus three है, तो फिर आप उसका डायरेक्ट आंसर क्या लिख सकते हो, माइनस आई लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर अगर ऐसा कुछ है I raise to मान लेते हैं यहाँ पे फोर और चलो four into twelve plus three है, ठीक है? तो फिर आप इसका डायरेक्ट आंसर क्या लिख सकते हो? माइनस आई लिख सकते हो, ठीक है बच्चों? तो आपको क्या करना है, ये जो मैंने फॉर्मूले बताए इसे भी आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज के क्वेश्चंस करोगे ना तो वहाँ पे इसकी ज़रूरत पड़ेगी, और बाकी ये तो आपके दिमाग में होना ही चाहिए, है ना? यहाँ पे तो मैंने बहुत छोटे छोटे नंबर्स लिए, जब भी आप एक्सरसाइज के क्वेश्चंस देखोगे ना आपको वहाँ पे बड़े बड़े नंबर्स मिलेंगे, जैसे कि ये भी मिल सकता है आई रेज टू फिफ्टी, फिर आई रेज टू हंड्रेड, फिर आई रेज टू बहुत सारे नंबर्स मिल सकते हैं, जैसे कि eight eight eight. Question solve करेंगे तो आपको समझ में आएगा। चलो आपको ना एक काम देती हूँ, जैसे मैंने आपको ये तो बता दिया, ठीक है। अब आपसे मैं एक सवाल पूछती हूँ, मुझे ना इसका वैल्यू आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, देखिए आपको कितना समझ में आया, आप ये कंसेप्ट समझ पाए कि नहीं, ठीक है। आपके लिए सवाल, ये होमवर्क है, समझ लीजिए। आपको बताना है आई रेज टू फिफ्टी का वैल्यू, ठीक है। क्या करोगे, क्या करोगे बताओ आप ना, पहले इसको फोर से डिवाइड करना, फिर देखना कि रिमाइंडर कितना आ रहा है, ठीक है। तो क्या करना होता है, divisor, divisor into quotient plus remainder, यानी यहाँ पे जो रहेगा ये और फिर जो क्वोशंट आया रहेगा दोनों का मल्टीप्लिकेशन करने का, और जो रिमाइंडर आता है उसको इसमें प्लस कर देने का, ठीक है। तो इस तरीके से आप मुझे ना इसका वैल्यू बताइएगा। और एक और दे दूँ, चलो एक और अपने मन से दे देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैंने यहाँ पे लिखा आई रेज टू, यहाँ पे लिखा थर्टी, कितना लिखें, थर्टी फाइव, ठीक है। चलो इसका वैल्यू भी आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। थर्टी फाइव आपको बताना काफ़ी छोटा ले लिया क्या, पर चलो ठीक है, बताइएगा ज़रूर। हाँ, यहाँ पर हमको जो भी बेसिक कंसेप्ट समझना था सबके सब हमने समझ लिए हैं, तो आप लोग अच्छे से अपनी नोटबुक में लिख लीजिए। और नेक्स्ट वीडियो से हम लोग क्या करेंगे, जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है उनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आंसर भी ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye everyone.